हम लोग को एक रोटी मिलता था, एक कप चाय मिलता था और एक चम्मच सब्जी और दो रोटी दोपहर में। सात तारीख को अगले ही महीने में छूटने वाला था तो बाद में इस प्यार वार का चक्कर में पता नहीं कौन seema haider वैदर आ गई। अभी वो लोग को वहाँ पे रोक लिए, क्योंकि हिंदू मुस्लिम का वो हो गया ना।
पाकिस्तान से seema haider नाम के एक महिला अपने चार बच्चों के साथ हिंदुस्तान आई हुई है। वो बताती है कि मैं मोहब्बत करके अपनी मोहब्बत के चक्कर में यहाँ आ गई हूँ। लेकिन आप ये भी समझिए कि हिंदुस्तान के पता नहीं कितने लोग पाकिस्तान के जेल में कैद हैं। लोग कहीं ना कहीं सीमा के आने से जश्न मना रहे हैं। लोग कहें कि वो यहाँ आकर हिंदू धर्म अपना लेगी तो बड़ी खुशी की बात होगी। लेकिन ज़रा इनके बारे में भी सोचिए जो हमारे हिंदुस्तान के लोग हैं पाकिस्तान की जाकर जेल में हैं और पाकिस्तान उन्हें छोड़ना नहीं चाह रहा। ऐसे ही एक शख्स हमारे साथ मौजूद है जो सत्ताईस महीने तक पाकिस्तान के जेल में बंद थे। क्या कुछ इनके साथ वहाँ पर बीता वो सारी जानकारी हम इनसे लेने की कोशिश करेंगे। और वो तमाम जो हमारे हिंदुस्तान के वो तमाम नागरिक पाकिस्तान में फंसे हुए हैं, मैं भारत सरकार से निवेदन करूंगा कि उनको अपने देश जल्द से जल्द लाया जाए। क्या नाम है भैया?
सर हमारा नाम उमेश निषाद है।
कब आप पाकिस्तान की जेल तक पहुँचे और कैसे पहुँचे ये थोड़ा सा
हम सर रोजी रोटी अपना कमाने के लिए गुजरात में काम करने गए थे, क्योंकि यहाँ पे सब कंपनियाँ वम्पनियाँ तो है नहीं, तो ऐसे बाहर कमाने के लिए सब जाते हैं।
जी।
तो मैं भी गया था गुजरात में कमाने के लिए, तो वहाँ पे हम यही मच्छी मारने का, मछुआरे का काम हमको मिला।
अच्छा।
तो वही मच्छी मारते मारते हम समुंदर में मच्छी मारते थे, तो हमारी जो जहाज़ थी वो ख़राब हो गई।
अच्छा।
अब वो पानी पट्टा, मेन पट्टा ही टूट गया था, तो पानी के बहाव से हमारी जो जहाज़ है बहते बहते पाकिस्तान के मतलब अंदर में चली गई, दस सीमा में।
अच्छा। अच्छा, पाकिस्तान की सीमा में। हाँ।
अब पानी के बहाव से बहते बहते चला गया, उधर से नेवी वाले आए, हम लोग को उधर से पकड़ ले गए।
अच्छा, कितने लोग थे आप लोग तब उस समय?
हम लोग छः लोग थे।
छः लोगों को लेकर चले गए
छः लोग को लेके जहाज़ भी साथ में उसमें लेकर के गए थे बांध के।
आज से सत्ताईस महीने पहले।
आज से सत्ताईस महीना के अभी अट्ठाईस महीना हो गया, एक महीना हो गया आ, आ करके।
अट्ठाईस महीना। अच्छा, एक महीने पे आपको हो गया यहाँ छूटे। हाँ, तो फिर वहाँ से आपको ले जाते हैं तो फिर क्या कुछ होता है आपके साथ?
वहाँ से हमको ले गए, उसके बाद में तीन चार दिन पुलिस कस्टडी में रखे। बाद में कितने एजेंसियाँ कितने सब आते थे कि कहीं जासूस नहीं है, ऐसा है वैसा है, कोई दहशतगर्द नहीं है। हम लोग बोले सर, हम लोग बहुत रिक्वेस्ट उधर ही किए थे कि हम लोग की मशीन ख़राब है सर, और हम लोग के उधर नेवी वाले से कांटेक्ट करके हम लोग को उधर इंडिया वाले को बता दो, छोड़ दो।
हाँ।
बहुत रिक्वेस्ट किए, लेकिन फिर वो लोग नहीं माने।
अच्छा,
उसके बाद में फिर हम लोग को मार मार के बोलते थे तुम लोग कि मतलब ये बोल दो कि हम जासूस मतलब आए हैं यहाँ पे।
मतलब आप लोगों को पीटते थे, मारते थे और कहते थे ज़बरदस्ती कि आप बोलो हम जासूस हैं।
हाँ, मतलब ऐसा बोलते थे कि हम बोल दो कि हम लोग दहशतगर्द में हैं, हम लोग के ऊपर दहशतगर्द का भी वो लगा दिए थे, धारा लगा दिए थे।
अच्छा, हाँ, हिंदुस्तान को बदनाम करने के लिए कि हाँ वहाँ के लोग इस तरीके से घुसते हैं हमारे पाकिस्तान में।
हाँ हाँ हाँ। उसके बाद में वहाँ पे ले गए, तीन चार दिन पुलिस कस्टडी में रखे। उसके बाद में फिर हम लोग को ले जा कर के लांडी जेल कराची में डाल दिए।
हम्म, फिर जेल में आपको डाल दिया। पूछताछ फिर चार दिन जब रिमांड पर लिए थे तो पूछताछ आप लोगों से काफ़ी की गई होगी?
अब बहुत पूछताछ करते थे, पूछते थे तुम्हारे उधर नेवी कितनी है, ये कितना है, वो कितना है, लेकिन हम लोग थोड़ी ना अपने देश के लिए मर जाएँगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं बताए हम लोग। हम लोग बोले हम लोग मछुआरे हैं, गरीब मजदूर हैं, हम लोग को कुछ थोड़ी ना मालूम है। हम लोग गरीब हैं, परिवार से हैं। हम लोग सर आप लोग का रिक्वेस्ट भी किए कि छोड़ दीजिए, फिर भी आप लोग हम लोग को लेकर के आए।
अच्छा मतलब आप लोग रिक्वेस्ट करते थे वो सुनते नहीं थे हरगिज़ नहीं सुनते थे।
नहीं सुनते थे, नहीं सुनते थे।
ऊपर से आप लोगों को ज़बरदस्ती कुछ कहलवाना चाह रहे थे कि कुछ कह दो कि हाँ हम लोग दहशतगर्द हैं या फिर इस तरीके से घुसपैठी हैं।
हाँ क्यों? ताकि कुछ मीडिया में हम लोग उल्टा बोल देंगे, गलत अगर ज़बरदस्ती वो कर देंगे तो ये लोग एक मुद्दा बना लेते हैं ना, ये बात है।
जेल में आप सत्ताईस महीने रहे।
सत्ताईस महीना एक ये सुबह में हम लोग को एक रोटी मिलता था, एक कप चाय मिलता था और एक चम्मच सब्जी और दो रोटी दोपहर में और एक कप दाल और दो रोटी शाम को।
एक रोटी सुबह में मिलती थी।
हाँ पाँच रोटी सुबह पूरा दिन भर में पाँच रोटी मिलते थे।
बस।
पाकिस्तान तो खुद भूखा नंगा है तो कहाँ से खिलाएगा आप लोगों को?
लेकिन तो छोड़ देना चाहिए ना, जब उनको खिलाने का इतना वो नहीं है। छः सौ लोग वहाँ पे, साढ़े छः सौ लोग हैं।
क्या कहेंगे
हिंदुस्तान के लोग।
तो हाँ तो चार सौ छूटे थे, दो सौ पहले छूटे, दो सौ हम लोग छूटे थे। अभी सौ लोग और छूटने वाले थे, जिसमें बबलू निषाद हमारे गांव का ही है, उसका भी नाम था, लेकिन ये सात तारीख को अगले यही महीने में छूटने वाला था। तो बाद में इस प्यार वार का चक्कर में पता नहीं कौन seema haider वैदर आ गई, अभी वो लोग को वहाँ पे रोक लिए, क्योंकि हिंदू मुस्लिम का वो हो गया ना, तो वो लोग ये सोचते हैं कि मतलब ये इधर से जब उधर जाएगी बाद में तब ये लोग को छोड़ेंगे।
हाँ हाँ।
अगर इस बीच में अगर वो लोग कुछ छोड़ने का वो करेंगे तो फिर उधर के दहशतगर्द बहुत हरामी हैं, डाकू उधर के बहुत वो हैं कि कभी बम विस्फोट एन तेन दुनिया वो लोग को भी मार मार देंगे।
अच्छा भय लग रहा हो उस समय आप लोगों को बहुत भय लगता रहा होगा कि हम पाकिस्तान में हैं क्योंकि पाकिस्तान के बारे में हिंदुस्तान में रहकर लोग सुनते हैं तो डर लगता है कि यार पाकिस्तान हमारा दुश्मन देश है।
अब हम लोग कभी तो ये सोचते नहीं, कभी सपने में नहीं सोचे थे कि पाकिस्तान पकड़ जाएंगे, लेकिन फिर आने की उम्मीद ही छोड़ दिए थे।
अच्छा ये भी आप लोग सोचे थे कि पता नहीं हिंदुस्तान जा पाएंगे अपने घर अपने वतन की नहीं।
हाँ क्योंकि वहाँ का ऐसी स्थिति देख करके अभी क्या करें, सोचते थे इधर ही।
क्या कहेंगे पाकिस्तानियों को? चैनल देखते हैं हमारा।
अच्छा क्या स्थिति वहाँ की जैसे अब अभी हम लोग तो जानते हैं कि भाई भूखा भिखमंगा है उसके पास वो स्थिति नहीं है कि वो अपने नागरिक को खिला ले ऊपर से हमारे हिंदुस्तानियों को पकड़ता है और उनको कैद में रख कर खिलाता है।
लेकिन मैं ये भी बोलूँगा कि सब पाकिस्तानी वैसे नहीं हैं, क्योंकि कुछ लोग भी रहमदिल भी हैं, ऐसी बात नहीं है। वहाँ पे भी हम रहे हैं जेल में, कुछ वहाँ पे भी अच्छे लोग हैं, लेकिन और लोग मतलब दूसरे तरीके का हम लोग से बात करते थे।
लेकिन फिर भी पाकिस्तान की नीयत के बारे में तो सबको पता है।
हाँ तो सबको मालूम है, दुनिया को मालूम है।
अच्छा जेल में भी आप लोगों से पूछताछ कुछ करते थे?
जेल में नहीं, कोई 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 कहीं इंक्वायरी आता था, एजेंसी वाले लाते थे, वो लोग को उधर मार मार के कबुलाते हैं कि नहीं हमको नहीं मारे थे, और लोग को जैसे मार मार के पूछ रहे थे।
अच्छा आप आपको भी मारे पीटे थे? हम्म, मतलब प्रताड़ित करते थे पूरा।
हाँ हाँ।
अच्छा आपको कब ये पता चला कि अब अब हम हिंदुस्तान जाने वाले हैं? आपको सूचना दी गई होगी।
आठ दिन बाद जब छूटने का आठ दिन पहले मालूम हो गया था कि मतलब छोड़ने वाला है, लेकिन फिर भी उम्मीद नहीं था, क्योंकि दो तीन बार चार बार ऐसा हो गया था, क्योंकि हमारा हाई कमिश्नर भी वहाँ पे गया था, दो दो तीन तीन बार फिर भी आशा नहीं था कि हम लोग छूट जाएँगे, जब तक बॉर्डर नहीं क्रॉस हो जाएँगे तब तक विश्वास ही नहीं था।
हम्म, अच्छा।
हाँ।
बिल्कुल लग नहीं रहा था कि हम अपने वतन जा पाएंगे।
नहीं।
कैसे भेजा आप लोगों को वहाँ से?
अच्छा,
वहाँ से ट्रेन से भेजा।
ट्रेन से। अच्छा, ट्रेन में सारा कुछ कागजी कार्रवाई करते हुए ट्रेन से आप लोगों को हिंदुस्तान में,
हाँ, ट्रेन से बाघा बॉर्डर भेजा, बाघा बॉर्डर से सीधा बड़ोदरा ले गए। बड़ोदरा से वहाँ पे हम लोग को ले गए बिरावल जो फिशरीज का वो रहता है, वहाँ से फिर हम लोग को हाँ तो नहीं, वो सरकारी खाता रहता, फिशरीज खाता रहता है, वहाँ पे जाके साइन करना पड़ेगा तभी छोड़ते हैं।
मतलब जहाँ पर जिस कंपनी में काम वाम करते थे आप लोग, जिस कंपनी के थ्रू नए वो चलती थी। हम्म। अच्छा, एक चीज़ हमें बताइए, सत्ताईस महीनों में कभी आपके परिवार से बातचीत हुई?
वहाँ पे कैसे जेल में कोई फ़ोन थोड़ी ना चलाने देगा, ख़त नहीं भेजने देते हैं, कुल फाड़ के फेंक देते थे।
मतलब आपके परिवार को भी लगा होगा कि सत्ताईस महीने जब तक आप आए नहीं तब तक आपको परिवार को लगा होगा कि कहाँ हैं। अच्छा, आपके परिवार को पता चल पाया था कि नहीं कि आप पाकिस्तान चले गए?
कहाँ है अपन जब पाकिस्तान पकड़ा गया था तो हमारा सेठ को मतलब मालूम हुआ हमारी जहाज़ पकड़ा गई है पाकिस्तान में, न्यूज़ में दिया है, तो वो घर पे फ़ोन करके बता दिया था हाँ कि पाकिस्तान में पकड़ा गए हैं।
सोचिए, इनका परिवार सत्ताईस महीने किस तरीके से घुट कर रहा होगा, एक इंतज़ार में कि शायद हमारा परिवार वापस आ जाए, लेकिन एक दिन वो इंतज़ार पूरा होता है और फिर ये वापस अपने वतन आते हैं। हिंदुस्तान की रोटी खाने वाले तमाम ऐसे हिंदुस्तान की रोटी खाते हैं, हिंदुस्तान की नमक खाते हैं और पाकिस्तान की बात करते हैं, तो समझ लो कि पाकिस्तान कैसा है जो बगैर किसी दोष के ज़बरदस्ती आपसे उगलवाएगा कि आप कहो कि हम दोषी हैं या फिर हम दहशतगर्द हैं या फिर हम इस तरीके से घुसपैठी हैं, ऐसा कुछ कहा जाता है वहाँ पर, ज़बरदस्ती जोर ज़बरदस्ती आपके साथ किया जाता है।
कहेंगे पाकिस्तान को
क्या कहेंगे आप? आप तो अब हिंदुस्तान में हैं, जो हमारे देश के लोग वहाँ पर हैं या फिर पाकिस्तान को क्या कहना
हम यही सरकार से अपील करेंगे कि हम भी बहुत तकलीफ़ी में वहाँ काटे हैं, वो लोग को जल्द से जल्द छुड़ा लेंगे तो बहुत वो होगा, क्योंकि अब पाकिस्तान को हम क्या कहें, यहाँ से अगर हम कुछ अगर उनके बारे में गलत वो करेंगे तो जो वहाँ पे जेल
पाकिस्तान को क्या कहेंगे?
हमारे हमारे देश के जो हैं
में है वो लोग को तकलीफ़ ही पड़ेगा, तो हम कुछ नहीं कहना चाहते हैं।
Seema Haider आई, बड़ा सम्मान कर रहे हैं लोग Seema Haider को, तो वो भी तो एक पाकिस्तानी है, चार चार बच्चों के साथ आई, लेकिन हमारे देश में उसके साथ कुछ कुछ भी गलत नहीं हुआ है। लोग सम्मान कर रहे हैं, यहाँ तक कि लोग कह रहे हैं हिंदू धर्म कबूल कर ले, यहाँ पर रहे, ये ये भी लोग कह रहे हैं, पाकिस्तान की ही तो है वो।
अब उसके एक एक औरत के चक्कर में वहाँ पे कितने भाई इंडिया वाले जो जेल में बंद हैं, वो लोग को, वो लोग के सब परिवार में सौ लोग के बच्चे, माँ, बीवियाँ होंगी, वो लोग के दिल पे कैसा होगा। हमारे जैसे मजदूर देखिए, हमारा घर ये है, कितने गर, कितने कितने गरीबी में हम झेल रहा हूँ।
ये घर थोड़ा सा दिखा दीजिए, देखिए।
हमारे बच्चे भीख मांग के इधर से मजदूरी करके कहीं कहीं से खाएं गुजारे हैं।
अच्छा, आपकी पत्नी है वो?
हाँ।
हाँ, थोड़ा सा हम उनसे बात करेंगे। ये देखिए, जिस परिवार का एक सदस्य सत्ताईस महीने लगातार पाकिस्तान की जेल में रहा हो, तो सोचिए कि आखिर ये परिवार कैसे उस समय अपना गुजारा किया होगा। थोड़ा सा इनकी पत्नी से मैं बात करूंगा।
आपको पता चल गया होगा ना उस समय कि अब हमारे पति पाकिस्तान चले गए, सेठ बताए थे।
सेठ बताए थे।
उसके बाद फिर कभी आपकी बातचीत नहीं होती थी?
नहीं, वहाँ से बात नहीं होती है।
हाँ, से फिर मतलब आप लोगों को ये लग रहा था कि फिर वापस आएंगे?
उम्मीद लग रही थी वो वापस आ जाएँगे।
नहीं उम्मीद थी।
हाँ। कभी बातचीत आपके फिर उनके सेठ से कभी कि कैसे हमारे पति आएंगे, ऐसा कुछ?
ओ क्या कहेंगे, वो तो ही कहते हैं मेरा बोर्ड चला गया तो मैं क्या करूँगा।
बस बस यही कहते थे सेठ कि हमारा बोट चला गया तो मैं क्या करूँगा।
हाँ। हाँ।
कैसे फिर आप लोग अप, अपना गुजार बसर करते थे?
कर्जा लेकर इधर उधर के से अपनी माँ अम्मा के घर से लाते थे।
सोचिए वो स्थिति है। तमाम ऐसे हिंदुस्तान के परिवार के लोग हैं जो पाकिस्तान की जेल में कैद हैं।